तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे गोल्डन स्टार बोन और बोन ब्लू स्टार्स के बीच खेले जाने वाले दोस्तों आज के E C S Krefeld T ten match के बारे में, जो कि दोस्तों क्रीफील्ड टी टेन का मैच नंबर चौथा खेला जाएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों आप लोग को मैं पूरी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा, हर एक प्लेयर के बारे में बताऊंगा, बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना। और दोस्तों अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जाओ दोस्तों फटाफट से टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाना। यहाँ पे टॉस एंड लाइनअप के अपडेट आपको मिल जाते हैं, साथ ही मेरी टीम यहाँ पे आ जाती है जिसमें आप थोड़ा बहुत चेंजेस करोगे तो खुद की एक अच्छी टीम बना सकते हो और अच्छा खासा अमाउंट यहाँ पे विन भी कर सकते हो दोस्तों, जैसा यहाँ पे लोग कर रहे हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट सेक्शन में है दोस्तों, ठीक है। डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के लिंक से ही आप लोग ज्वाइन होना, क्योंकि आपको वहीं से दिखेगा फ़ायदा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बात करें मैच के बारे में। तो दोस्तों मैच नंबर चौथा इस E C S Krefeld T ten का जी बी एस और BBS के बीच खेला जाएगा ये मैच। छः बज के पैंतालीस मिनट में मैच स्टार्ट होगा। और वेदर की बात करें थोड़ा क्लाउडी वेदर रहेगा दोस्तों, लेकिन रेन के चांसेस कम रहेंगे। वेन्यू रहेगा बायर अर्डियन क्रिकेट ग्राउंड क्रीफील्ड का। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो बैलेंस सरफेस ही दिखेगा, नब्बे से एक सौ बीस के बीच में एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा। बात करें दोस्तों टीम जीएसबी के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो दोस्तों इनकी जो प्लेइंग इलेवन है वो फाइनल नहीं है। आफ्टर टॉस में जब प्लेइंग इलेवन आएगा तो मैं ग्रुप में बता दूंगा कि ये प्लेइंग इलेवन है, ये ओपनिंग कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए आप टेलीग्राम पे बिल्कुल ज्वाइन होना। यहाँ से दोस्तों अभी के लिए सैयद नकवी और राहिब नवाबी आपको मोस्ट प्रॉब्ली ओपन करते दिखेंगे। सैयद नकवी का देख सकते हो यहाँ पे टी टेन के नौ मैच में पचपन रन है, पाँच विकेट इसके नाम, ग्यारह ओवर डाल के एक से दो ओवर की बॉलिंग बिल्कुल कर सकता है दोस्तों। टीम में लेना चाहो तो लेकर के चलना। राहिब नवाबी है टी टेन के अंदर ग्यारह मैच खेला जिसमें दस विकेट इसके नाम है, बीस ओवर डाल के मतलब कि दोस्तों दो ओवर की बॉलिंग बिल्कुल करता है। Right arm off break bowler है दोस्तों, एक बेहतरीन बॉलर है, इस चीज़ को ध्यान देना राहिब नवाबी, ठीक है। तो बिल्कुल टीम में लेकर के चलेंगे इसको। प्रीतोष बैरागी टी टेन के अंदर ग्यारह मैच खेला है जिसमें दो सौ ग्यारह रन है, तेईस का एवरेज है, नौ विकेटें हैं। तो अच्छा खासा रिकॉर्ड रखता है दोस्तों। कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहो तो टीम में भी लेना और कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। उसके बाद आएंगे गुरविंदर सिंह, टी टेन का दस मैच खेला है जिसमें एक सौ अट्ठावन रन बाईस का एवरेज है। उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड तो नहीं बोल सकते, लेकिन दोस्तों बैटिंग काफ़ी शानदार करता है ये, तो इसके लिए आप लेना चाहो तो बिल्कुल टीम में ट्राई करना। उसके बाद आएंगे दोस्तों नईम खान, ये विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेंगे और शायद ये विकेट कीपिंग भी करा सकते हैं, लेकिन लाइनअप के बाद ही पता चलेगा क्या रोल करेंगे, ठीक है। टी टेन के नौ मैच में एक सौ पचासी रन तीस का एवरेज है, अच्छा खासा एवरेज रख रहे हैं, बिल्कुल टीम में लेना चाहिए अगर खेलेगा तो आपको। जाकिर खान है दोस्तों, सोलह का एवरेज है टी टेन के अंदर, उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, टीम का कैप्टन है, अगर बैटिंग डाउन रहेगा तो ड्रॉप करके चलना पड़ेगा इसको। पंकज कुमार है, इनको भी दोस्तों अभी के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, चार मैचेस में सोलह run zero wicket. Nadeem Abbasi हैं, टी टेन के दो मैच में did not bat, उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड लगा नहीं दोस्तों इसका मैं, ठीक है। लीला गुरु गुबेली हैं जिनका देखो टी टेन के ग्यारह मैचेस में इक्कीस रन है दोस्तों यहाँ पे, और इक्कीस रन में चौदह विकेटें इसके नाम है, ठीक है, चौदह विकेट इक्कीस ओवर डाल के। तो लगभग ये दो ओवर की बॉलिंग पूरा पूरा करा रहा है, ग्यारह मैच में चौदह विकेट मतलब एक अच्छा खासा ये रिकॉर्ड बोल सकते हैं उसको। इम्तियाज़ सरदार हैं टी टेन के छः मैच में दोस्तों चार विकेट है, ग्यारह ओवर डाल के दो ओवर की बॉलिंग कर सकता है, इस चीज़ को ध्यान देना। प्लेयर बढ़िया है, ट्राई करके चल सकते हो दोस्तों। अभी के लिए आपकी टीम की तरफ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा देख लो यहाँ पे, राहिब नवाबी को लेना, प्रीतोष बैरागी है, गुरविंदर सिंह है, नईम खान है, बिल्कुल ये चार प्लेयर्स तो यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेंगे। नीचे से दोस्तों लीला गुरुगुबेली है, इम्तियाज़ सरदार है, इनको ट्राई करके चलना है आप लोग को। बाकी दोस्तों इनके बेंच प्लेयर में से देख लो, इन तीनों प्लेयर्स में से कोई भी खेले तो आपको टेलीग्राम पे मैं अपडेट कर दूंगा इन सभी प्लेयर्स के बारे में। बात करें स्टार्टिंग के ओवर की तो इम्तियाज़ सरदार हैं, लीला गुरुगुबेली हैं। डेथ ओवर्स में दोस्तों लीला गुरुगुबेली हैं, प्रीतोष बैरागी आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। आगे बात करें दोस्तों टीम बीबीएस के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो दोस्तों टीम बीबीएस की तरफ से ओपन करेंगे हरून खान और जाहिर अब्बास। मोस्ट प्रॉब्ली ये दोनों ओपन करते हुए दिखेंगे आपको। हरून खान का देख सकते हो टी टेन के दोस्तों उन्नीस मैच में एक सौ तिरपन रन है, इक्कीस का एवरेज है, सोलह विकेट है। दो ओवर की तो बॉलिंग कराएगा ही कराएगा, साथ ही दोस्तों ओपनिंग पे बैटिंग और काफ़ी अच्छा बैट्समैन है दोस्तों, बिल्कुल टीम में लेकर के चल सकते हो, अच्छा खासा पॉइंट्स दे करके जा सकता है। जाहिर अब्बास का देख सकते हो टी टेन के दोस्तों उन्नीस मैच में दो सौ बीस रन, पंद्रह का एवरेज है। साथ ही विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेगा आपको, लेकिन विकेट कीपिंग शायद नहीं करा रहा है इस बार, तो अगर कराएगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी दोस्तों आप लेना चाहो तो लेकर के चल सकते हो, ओपनिंग पे आएगा तो थोड़ा बहुत रन्स कर सकता है। असद मोहम्मद है टी टेन के अंदर बाईस मैच खेला, एक सौ चौंसठ रन, बीस का एवरेज है इसका, तेईस विकेटें इसके नाम है, पैंतीस ओवर डाल के, तो एक अच्छा रिकॉर्ड ये भी रखता है, टीम में ट्राई करके चल सकते हो, इंपॉर्टेंट रहेगा। राणा सिंह है दोस्तों टी टेन के उन्नीस मैच में चौदह विकेट इसके नाम है और अच्छा खासा बॉलिंग करा लेता है, दो ओवर की बॉलिंग करना चाहिए टीम की तरफ से। स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करता हुआ दिखेगा राणा सिंह आपको, अगर खेलेगा तो ट्राई करके चल सकते हो। खुर्रम इलियास है, इनका भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है टी टेन के अंदर, नौ मैच चालीस रन बीस का एवरेज है। बैटिंग थोड़ा डाउन रहता है इसलिए हर मैच में बैटिंग नहीं आ पाता, इसलिए बीस का एवरेज है दोस्तों इसका, ठीक है। उसके बाद आएंगे हरून जावेद, इसका देखो टी ट्वेंटी का एक मैच खेला जिसमें पैंतालीस रन है, पैंतालीस का एवरेज है, जीरो विकेट चार ओवर डाल के, तो दोस्तों बॉलिंग भी कर सकता है एक आध ओवर की, इस चीज़ को ध्यान देना, तो अगर चाहो तो लेकर के चल सकते हो इसको। सैयद अली है टी टेन के पाँच मैच में सत्ताईस रन तेरह का एवरेज है और पाँच विकेट इसके नाम आठ ओवर डाल के खेलेगा तो दो ओवर की बॉलिंग करता हुआ दिख सकता है आपको, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। जावेद अजीज हैं दोस्तों टी टेन के तेरह मैच में तीस रन है, पंद्रह विकेटें छब्बीस ओवर डाल के। मुझे लग रहा है कि प्लेयर को दो ओवर की बॉलिंग दिया जाएगा, अगर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा, जावेद अजीज याद रखना। फरमानुल्लाह मियाँ खेल है टी टेन के अंदर आठ मैच खेला जिसमें ग्यारह विकेटें इसके नाम है, सोलह ओवर डाला है अभी तक दोस्तों, मतलब पूरा पूरा ओवर इसको मिलेगा, अगर खेलेगा तो दो ओवर की बॉलिंग बिल्कुल करता दिखेगा। गुलाम अहमदी हैं right arm break bowler, T twenty international match खेला जिसमें इकतालीस मैच में अड़तालीस रन है, उनचास विकेटें हैं। टी टेन के अंदर पाँच मैचेस में दोस्तों तीन विकेट है, पाँच ही ओवर डाल के, ठीक है, पूरा पूरा ओवर नहीं डाला फिर भी दोस्तों अच्छा खासा विकेट लिया है टी टेन के अंदर भी। अभी के लिए यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे एक बार देख लो, हारून खान है और असद मोहम्मद है, राणा सिंह है, खुर्रम इलियास है, हारून जावेद है, इनको लेकर के चल सकते हो। नीचे से दोस्तों अगर खेलेगा तो जावेद अजीज़ हैं और फरमानुल्लाह मियाँ खेल हैं, इनको ट्राई करके चल सकते हो। बाकी इनके बेंच प्लेयर में से देख लो, विक्रम जीत हैं, अमिया देश पांडे हैं, एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। इन प्लेयर्स के रिकॉर्ड देख लो, इनमें से कोई भी खेलेगा तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा। दोस्तों ऐसे कुछ भी प्लेयर हैं जिनके रिकॉर्ड अभी तक हमें मिले नहीं हैं, बाकी इनके रिकॉर्ड मिल जाते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट भी कर दूंगा। बात करें यहाँ पे स्टार्टिंग के ओवर की दोस्तों, तो देखो राणा सिंह हैं, असद मोहम्मद हैं। डेथ ओवर्स की बात करें तो असद मोहम्मद, हारून खान है, आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे डेथ के ओवर्स में। तो ये तो हो गया दोस्तों प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। बात करें एक डेमो टीम की तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में देखो खुर्रम इलियास एक अच्छे ऑप्शन लगे मुझे, और यहाँ पे नईम खान, इन दोनों में से किसी एक प्लेयर को लेकर के चलना अपने अकॉर्डिंग। खुर्रम इलियास को लेते हैं और नईम खान, ये दो प्लेयर को अभी के लिए पिक करते हैं दोस्तों। बाकी बैटिंग सेक्शन में आ जाते हैं और बैटिंग सेक्शन में आने के बाद जो आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट प्लेयर रहेंगे वो हैं यहाँ से दोस्तों जावेद, ठीक है, ये इनको लेकर के चलना इन, क्योंकि प्लेयर काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, बैटिंग कर सकता है, बॉलिंग भी कर सकता है। और यहाँ से गुरविंदर सिंह है, गुरविंदर सिंह को लेना चाहो तो इनको लेकर के चल सकते हो, इनका बैटिंग बढ़िया है। बाकी और उतने इंपॉर्टेंट प्लेयर तो मुझे यहाँ से नहीं लग रहे हैं जिनको लिया जाए। मैं आ जाता हूँ ऑलराउंडर सेक्शन में और यहाँ से दोस्तों हारून खान है, इनको लेकर के चलूँगा। और यहाँ से दोस्तों मैं अपनी टीम में एस मोहम्मद मतलब ए मोहम्मद हैं, असद मोहम्मद, इनको लेकर के चलूँगा। यहाँ पे प्रितोष बैरागी दिख रहे हैं मुझे, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। और गुरु गुबेली हैं, एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, इनको भी लेकर के चलना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। बाकी और प्लेयर्स यहाँ से उतने स्ट्रेंथ वाले नहीं लग रहे हैं मुझे। अगर वी जीत खेलेगा तो इनको लेकर के चलना डायरेक्ट, ठीक है। मक्कड़ को लेना चाहो तो इनको भी लेकर के चल सकते हो, बैटिंग ठीक ठाक कर लेगा ये भी। बॉलिंग सेक्शन में आ जाते हैं तो बॉलिंग सेक्शन से राणा सिंह है इंपॉर्टेंट, यहाँ से लेकर के चलेंगे। इम्तियाज़ सरदार हैं, इनको बिल्कुल लेकर चलूँगा। आर नवाबी हैं, इनको लेकर के चलूँगा दोस्तों। और प्लेयर मुझे चाहिए तो जो मुझे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे मैं उन प्लेयर्स को प्रीफर करूँगा, जैसे कि रहमान बॉलिंग कर सकते हैं, इनको ले सकते हो, या फिर दोस्तों डी राठौड़ को ले सकते हो आपके अकॉर्डिंग। कोई भी यहाँ से अगर खेले और उसके बॉलिंग बैटिंग करने के चांसेस रहें उस प्लेयर को लेकर के चलना। अभी के लिए दोस्तों मैं राठौड़ को पिक किया हूँ, ठीक है। ये मेरी डेमो टीम है दोस्तों इस मैच की। बाकी जो मेरी फाइनल टीम रहेगी वो मैं दूंगा टेलीग्राम चैनल पे आफ्टर टॉस। यहाँ पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो हारून खान एक अच्छे ऑप्शन है, प्रितोष बैरागी एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, या फिर दोस्तों एच जावेद भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे। बाकी जो मेरी फाइनल टीम रहेगी वो दूंगा मैं टेलीग्राम चैनल पे आफ्टर टॉस, और फाइनल मेरा स्मॉल लीग का कैप्टन वाइस कैप्टन भी मैं बताऊंगा टेलीग्राम चैनल पे ही, तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो यार, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.